नमस्कार प्यारे साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है 4Studypower में। तो आज का क्लास बहुत ही खास होने वाला है। पहला सवाल आपके स्क्रीन पे आ जाता है यहाँ पर कि गैरिसन नगर का संबंध है। बताइएगा कि गैरिसन नगर का जो संबंध है वो किससे संबंध है बाबू? यहाँ पर छावनी से, व्यापार से, ठीक है, यहाँ पर जो है तट से, या फिर इनमें से सभी से। तो बच्चों यहाँ पर जवाब लगा दीजिएगा जल्दी से, इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएंगे, ठीक है। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सही बच्चों को गुड इवनिंग बाबू। चलिए आ जाइए जल्दी से, शेयर कीजिएगा क्लास को। चलिए साकिब जी गुड इवनिंग, बहुत बढ़िया। तो पहला नंबर का जवाब हो जाएगा आपके यहाँ पर छावनी से, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपके यहाँ पर जो दो नंबर में आता है जिसमें पूछा गया है कि एयर इंडिया संबंधित है। एयर इंडिया जो है, एयर इंडिया ये किससे संबंधित है? इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर? इंटरनेट से, उपग्रह, वायु मार्ग या फिर जो है महामार्ग। तो बच्चों यहाँ पर जो जवाब होंगे दो नंबर सवाल का जवाब ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर वायु मार्ग से, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा आप लोग यहाँ पर जो है तीन नंबर में, जिसमें आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक लोगों और पर्यावरण के बीच अनु अनयोग्य क्रिया का सार्वभौमिक महत्वपूर्ण कारक है, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जवाब क्या होगा? मानव बुद्धिमत्ता, प्रौद्योगिकी, लोगों के अनुभव या फिर मानवीय भाई भाईचारा, ठीक है। तो तीन का जवाब लगाएंगे बाबू यहाँ पर, इस सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? चलिए जल्दी जल्दी आप लोग आंसर बता दीजिए। बहुत बढ़िया बच्चे, तो जवाब यहाँ पर हो जाएंगे बिल्कुल करेक्ट आंसर आपके यहाँ पर जो होंगे मानव बुद्धिमत्ता हो जाएगा, बिल्कुल correct answer option number A वाला, ठीक है। चलिए अगला वाला सवाल देखिएगा, यहाँ पर चार नंबर में सवाल आ जाता है कि प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक उत्तरदायी है किसके लिए? प्रवास के लिए, भू निम्नीकरण के लिए, वायु प्रदूषण के लिए, गंदी बस्तियों के लिए। तो बच्चों चार का जवाब लगा दीजिए जल्दी से, इस सवाल का जवाब यहाँ पर क्या हो जाएंगे। चलिए कृष्णा चौधरी जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। चलिए बहुत ही बढ़िया, जल्दी से आप लोग आंसर लगा दीजिएगा बाबू, और एक बार इस क्लास को शेयर करेंगे सही बच्चे अपने प्यारे मित्रों के साथ, ठीक है ना। सही बच्चे को शेयर कर देना है, और जो बच्चे नए हैं इस क्लास में सही बच्चे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिएगा। तो बच्चों यहाँ पर चार का जवाब हो जाएगा राइट आंसर प्रवास के लिए जो है आपका ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर जाएगा। अगला सवाल आपके यहाँ पर पांच नंबर में आता है जिसमें आपसे सवाल किया गया है कि जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों में से सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा होता है, ठीक है। यहाँ पर जनसंख्या वितरण का जो जो प्रभावित करेंगे उसमें जो है कौन सा कारक सबसे महत्वपूर्ण होगा? स्थलाकृति, मिट्टी, प्राकृतिक वनस्पति या फिर जो है जलवायु। यहाँ पर पांच का जवाब लगा दीजिए बाबू, यहाँ पर इस सवाल का जवाब क्या होंगे आपके, ठीक है। चलिए जल्दी से आप लोग आंसर बता दीजिएगा, पांच का जवाब क्या होंगे? तो राइट आंसर आपके यहाँ पर जो है जलवायु हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल आपके यहाँ पर जो है छह नंबर में आता है जिसमें आपसे पूछा गया, क्या पूछा गया आपसे यहाँ पर कि विश्व के किस महाद्वीप में नब्बे परसेंट से अधिक आबादी जो है नगरीय है? उत्तर अमेरिका में, ठीक है, अफ्रीका में, एशिया में या फिर जो है यूरोप में। जवाब लगाइए छह का जवाब यहाँ पर क्या होंगे आपके, छह नंबर सवाल का जवाब क्या होगा आप लोगों को जल्दी से बता देना है, ठीक है। फटाफट से आप लोग को यहाँ पर आंसर बता देना है कि सवाल का जवाब आपके यहाँ पर क्या हो जाएंगे, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया बच्चे, वेरी नाइस। यहाँ पर इस प्रश्न का जल्दी से आंसर करना है। छह नंबर सवाल का जवाब हो जाएंगे राइट आंसर उत्तर अमेरिका, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल आपके स्क्रीन पे यहाँ पर आता है सात नंबर में, जिसमें आपसे पूछा गया कि विश्व में सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? भारत, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका या फिर जो है जापान। सात का जवाब लगाइए। चलिए सही बच्चे जवाब लगाइएगा। और जितने भी प्यारे बच्चे हैं, अगर आप लोग को कोई भी सवाल हो, आप लोग अगर टेक्निकल कुछ जो है जानना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पर जो है सही बच्चे इस नंबर को नोट कीजिए और इस नंबर पर जो आप लोग व्हाट्सएप मैसेज या फिर जो है कॉल कीजिए डायरेक्ट, एंड आप लोग यहाँ पर बढ़िया से जो है क्या करेंगे, ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे। एंड आप लोग को अगर बात करना होगा तो आप लोग कॉल करके मेरे से बात कर सकते हैं, ठीक है। सात नंबर सवाल का जो जवाब होगा करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे चीन, ऑप्शन नंबर बी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे बाबू। चलिए नीरज कुमार गुड इवनिंग बाबू, गुड इवनिंग। अगले वाले सवाल को देखेंगे, यहाँ पर जो है आठ नंबर सवाल है कि विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है, बताइए। वर्ल्ड, ठीक है, वर्ल्ड यहाँ पर पॉपुलेशन डे कब मनाया जाता है, ठीक है, जल्दी से बताइए। पॉपुलेशन डे जो है कब मनाया जाता है बाबू, यहाँ पर जल्दी से सही बच्चे को बताना है। यहाँ पर अठा आठ नंबर सवाल का जवाब यहाँ पर क्या होंगे, ठीक है। चलिए बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया बच्चे। तो यहाँ पर जो जवाब होंगे बिल्कुल ग्यारह जुलाई होगा, ग्यारह जून, ग्यारह मार्च या फिर जो ग्यारह अप्रैल। आप लोग को आठ नंबर सवाल का जवाब लगा देना है, ठीक है। इस प्रश्न का जो उत्तर होगा करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे ग्यारह जुलाई, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर आपके यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल, नेक्स्ट वाला सवाल देखिएगा बाबू। सवाल आपके यहाँ पर जो है नौ नंबर में आता है, जिसमें पूछा गया है कि निम्नांकित में से किस देश में न्यूनतम दर जो जन्म दर पाई जाती है, ठीक है। यहाँ पर जो है न्यूनतम जन्म दर यहाँ पर जो है बर्थ रेट पाया जाता है, ठीक है, बर्थ रेट जिसको बोला जाता है ना, वो यहाँ पर न्यूनतम होगा यानी मिनिमम होगा। वो कहाँ पर, फ्रांस में, जापान में, जर्मनी में या फिर संयुक्त राज्य अमेरिका में। नौ का जवाब क्या हो जाएंगे बच्चों, जल्दी से आप लोग आंसर लगा दीजिएगा। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा राइट आंसर जर्मनी में, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल आपके यहाँ पर जो है दस नंबर में आता है कि डॉक्टर महबूब उल हक मूल निवासी कहाँ के थे, भारत के, पाकिस्तान के, अफगानिस्तान के या फिर इराक के, बताइएगा। दस नंबर सवाल का जवाब आपके यहाँ पर क्या हो जाएंगे जी, सही बच्चे जल्दी से बताएंगे। यहाँ पर जवाब क्या हो जाएगा, तो बच्चों यहाँ पर दस का जवाब हो जाएंगे बिल्कुल करेक्ट आंसर, ये देखिए पाकिस्तान हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी वाले। अगला वाला सवाल देखिएगा, यहाँ पर ग्यारह नंबर में सवाल आ जाता है जिसमें आपसे पूछा गया कि यूरोप वासियों द्वारा अपने उपनिवेशों के उपनिवेशों में किस प्रकार की कृषि का विकास किया गया था, तो मिल्पा मिल्का मिल्पा का रोपण कृषि, मिश्रित कृषि या फिर जो अंगूर की खेती। ग्यारह नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, इस सवाल का जवाब क्या होगा। चलिए सागर पटेल जी बहुत बढ़िया बच्चे, जल्दी से आप लोग आंसर बताइएगा। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया बच्चे, जल्दी से आप लोग यहाँ पर आंसर बताएंगे, ठीक है ना। चलिए बहुत बढ़िया बच्चे, बहुत ही शानदार। कृष्णा चौधरी जी बढ़िया आंसर दे रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर जो ग्यारह का जवाब हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे आपके यहाँ पर रोपण कृषि, ऑप्शन नंबर बी वाले सही उत्तर हो जाएंगे। अगला सवाल यहाँ पर बारह नंबर में आता है जिसमें आपसे पूछा गया है कि भारत में हरित क्रांति शुरू हुई थी, वो कब हुई थी, उन्नीस सौ पचास के दशक में, उन्नीस सौ साठ के दशक में, उन्नीस सौ सत्तर या फिर जो है उन्नीस सौ अस्सी के दशक में। बारह का जवाब लगाइएगा बाबू, ठीक है, बारह का जवाब लगाइएगा। सरिता भारती जी गुड इवनिंग बाबू, जवाब लगाएंगे जल्दी से। इस प्रश्न का जो उत्तर होगा करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे उन्नीस सौ साठ के दशक में, ऑप्शन नंबर बी वाले सही उत्तर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल यहाँ पर तेरह नंबर में आता है जिसमें पूछा गया है कि रबी की फसल पैदा होती है, रबी की जो फसल है वो पैदा होती है शीत ऋतु में, वर्षा ऋतु में, ग्रीष्म ऋतु में या फिर जो इनमें से कोई भी नहीं। तो बच्चे तेरह का जवाब क्या लगाइएगा आप लोग, तेरह नंबर सवाल का जवाब लगाएंगे क्या, जल्दी से बताइए।
चलिए बहुत ही बढ़िया राकेश कुमार, वेरी गुड। तो यहाँ पर जो जवाब हो जाएगा गोलू पासवान जी गुड इवनिंग बाबू। तो यहाँ पर जो है इस प्रश्न का उत्तर क्या लगाइएगा, तेरह का जवाब क्या लगाएंगे, तो शीत ऋतु में हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर। अगला वाला सवाल आपके यहाँ पर जो है चौदह नंबर में आता है, जिसमें आपसे पूछा गया कि निम्नलिखित में कौन एक रेशेदार फसल नहीं है। बताइएगा कि रेशेदार जो फसल है वो कौन सा नहीं है यहाँ पर, कपास, काफी, मेस्टा, जूट। बताइएगा। तो देखिए कपास जो है रेशेदार है, बिल्कुल सही। यहाँ पर मेस्टा भी है, जूट भी है, काफी जो है वो रेशेदार फसल नहीं है। तो ऑप्शन नंबर बी को हम लोग यहाँ पर राइट आंसर करेंगे। क्लियर है सही बच्चे को? चलिए बहुत बढ़िया बच्चों, ओके। तो यहाँ पर कपास, कपास तो नहीं होगा बाबू, कॉफी आपका राइट आंसर हो जाएगा ना, कॉफी आपका राइट आंसर है। ओके, अगला वाला सवाल देखिएगा। सवाल आपका यहाँ पर जो है पंद्रह नंबर में आता है, इसमें आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक है। कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक है वो कौन सा होगा, इसके बारे में बताइए। देखिए आप लोग को क्वेश्चन जो है आप लोग का क्या होगा, देखिए आप लोग जब एग्जाम हॉल में बैठेंगे तो आप लोग हड़बड़ी में क्वेश्चन पढ़ेंगे और गलत कर देंगे, ठीक है। तो इसलिए क्या करना है, आपको एकदम ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना है। जैसे अभी जो है मिस्टेक हो गया एक बच्चे से, तो ऐसा मिस्टेक आप लोग को नहीं करना है। देखिए ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद आपको आंसर लगाना है, ठीक है। एक दो सेकंड आप लोग ध्यान से उसको देखिए, उसके बाद आंसर लगाइए, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा देश कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक है ये बताइए, भारत, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए या फिर चीन, बताइएगा। पंद्रह का जवाब यहाँ पर आप लोग को क्या लगाना है जल्दी से बता दीजिए। बहुत बढ़िया बच्चे, वेरी नाइस। तो पंद्रह नंबर सवाल का जवाब हो जाएगा राइट आंसर आपका यहाँ पर चीन, ऑप्शन नंबर डी वाले करेक्ट आंसर। अगला सवाल यहाँ पर जो है सोलह में आता है, जिसमें आपसे पूछा गया, क्या पूछा गया बाबू, कि रबड़ किस प्रकार की कृषि का उपज है। रबड़ जो है वो किस प्रकार की कृषि का उपज है, इसके बारे में आप लोग बताएंगे जल्दी से। बहुत बढ़िया बच्चे, रोपण कृषि, भूमध्य सागरीय कृषि, प्रारंभिक अस्थायी कृषि, मिश्रित कृषि। इस प्रश्न का जवाब क्या है, सोलह नंबर सवाल का जवाब क्या हो जाएंगे बाबू यहाँ पर, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएंगे राइट आंसर रोपण कृषि, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे, सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगला वाला सवाल देखिएगा, सवाल आपका यहाँ पर जो है सत्रह नंबर में आता है कि फूलों की कृषि कहलाती है। फूलों की कृषि क्या कहलाती है, farming, factory farming, mixed farming या फिर जो है फ्लोरिकल्चर। बताइएगा कि सत्रह नंबर सवाल का जवाब यहाँ पर क्या होंगे बाबू, सत्रह नंबर सवाल का जवाब लगा दीजिएगा जल्दी से। चलिए जिनको नहीं पता है, मैं जो सवाल का उत्तर बता रहा हूँ उस उस उत्तर को जो है बढ़िया से याद रखिएगा, ठीक है। प्रिंस राज जी गुड इवनिंग बाबू, रघु कुमार गुड इवनिंग। चलिए बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत शानदार बच्चे, जल्दी जल्दी आप लोग आंसर करेंगे यहाँ पर। और इस सत्रह नंबर सवाल का जो जवाब होंगे करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे बच्चे, फ्लोरिकल्चर, फूलों की कृषि जो है उसको क्या बोलते हैं, फ्लोरिकल्चर बोलते हैं। ऑप्शन नंबर डी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। क्लियर है। अगला सवाल, नेक्स्ट वाला सवाल जो है अठारह नंबर में आता है कि रूर कोयला, रूर कोयला क्षेत्र किस देश में स्थित है बाबू, फ्रांस में, जर्मनी में, बेल्जियम में या फिर जो है डेनमार्क में, बताइएगा जल्दी से। राजीव कुमार जी गुड इवनिंग बाबू। चलिए गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सही बच्चों को। जो बच्चे अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए हैं, आप सही बच्चे से आग्रह है, नम्र निवेदन है कि फटाफट से इस क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सही बच्चों तक ये पहुंचा दीजिएगा क्लास, सभी बच्चों तक पहुंचाना है तभी जो है मजा आएगा आप लोग को क्लास करने में, सारे बच्चे आ जाएंगे क्लास में तभी मजा आएगा, ठीक है नहीं। तो आप लोग जल्दी से एक बार जो है क्लास को शेयर कीजिएगा बाबू। संजीवन कुमार गुड इवनिंग बाबू, गुड इवनिंग। राम बाबू कुमार गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग। चलिए जल्दी से आप लोग आंसर लगाइएगा कि रूर कोयला क्षेत्र किस देश में स्थित है, फ्रांस, जर्मनी, बेल्जियम या फिर जो है डेनमार्क में। तो बच्चों यहाँ पर जो जवाब हो जाएंगे आपके करेक्ट आंसर अठारह नंबर में, इस सवाल का जवाब है जर्मनी, जो कि ऑप्शन नंबर जो है आपको दिख रहे होंगे ऑप्शन नंबर बी में। क्लियर है सही बच्चे को? चलिए आगे बढ़ें। आपका ग्रुप का क्या है, ग्रुप आप लोग को ज्वाइन करना है बाबू तो seven six six seven six seven one three double zero पे आप लोग व्हाट्सएप मैसेज कीजिए। इसको जो है स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, इस नंबर को स्क्रीनशॉट कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है बाबू, तो एक बार जो है आप लोग व्हाट्सएप मैसेज करेंगे, ठीक है। अगले वाले सवाल को देखिएगा, आप लोग का यहाँ पर जो है उन्नीस नंबर सवाल आ जाता है कि गहन निर्वहन कृषि प्रचलित है। बताइएगा कि गहन निर्वहन कृषि प्रचलित है कनाडा में, चीन में, संयुक्त राज्य अमेरिका में या फिर यूक्रेन में। बताइएगा सही बच्चे उन्नीस नंबर सवाल का जवाब लगाएंगे बाबू। यहाँ पर सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? नेहा कुमारी जी गुड इवनिंग बाबू। चलिए जवाब लगाइएगा, उन्नीस का जवाब क्या होंगे आपके, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा जी आपका यहाँ पर चीन में, ठीक है। चीन आपका ऑप्शन नंबर बी में बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल आपके यहाँ पर जो है बीस नंबर में आता है कि निम्न में से कौन बागायती कृषि नहीं है, ठीक है, रबड़, चाय, गन्ना या फिर जो है मक्का। बताइएगा बीस का जवाब यहाँ पर क्या हो जाएंगे आपके, बीस नंबर सवाल का जवाब आप लोग को जल्दी से बताना है, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा बाबू राइट आंसर ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर मक्का, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर। अगला सवाल आपके इक्कीस नंबर में आ जाता है कि चॉकलेट में कौन सा पदार्थ उपयोग होता है। चॉकलेट जो होता है उसमें कौन सा पदार्थ उपयोग होता है, जैसे आप लोग डेली डेयरी मिल्क खाते हैं और भी अलग अलग टाइप का जो है चॉकलेट खाते हैं, तो उसमें क्या उपयोग होता है, कहवा, कोको, गन्ना या फिर चुकंदर। बताइएगा इक्कीस का जवाब आप लोग यहाँ पर क्या लगाइएगा बाबू, इक्कीस नंबर सवाल का जवाब क्या लगाएंगे, जल्दी से आप लोग आंसर बता दीजिएगा फटाफट से। प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा करेक्ट आंसर ये क्या होंगे, आप सही बच्चे को जल्दी से बता देना है। ओके, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया प्यारे बच्चे। तो यहाँ पर जो जवाब हो जाएगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर इक्कीस नंबर सवाल में इस प्रश्न का उत्तर है आपका यहाँ पर कोको, ऑप्शन नंबर बी वाले सही उत्तर, ठीक है। अगला सवाल देखेंगे आप लोग, सवाल आ जाता है आपका यहाँ पर बाईस नंबर में कि टोक्यो कंपनी जो है किस देश की है, सॉरी टोक्यो नहीं, टोटो टोयोटो, टोयोटा, टोयोटा जो है आप लोग सुने होंगे टोयोटा, ठीक है। ये टोयोटा जो है किस देश का कंपनी है ये आपको यहाँ पर बता देना है जल्दी से, ग्रेट ब्रिटेन, जापान, जर्मनी या फिर रूस। इस प्रश्न का क्या उत्तर हो जाएगा जल्दी से बताइए बाबू। काफी बच्चों का आंसर यहाँ पर आ रहा है। बाईस नंबर सवाल का जवाब हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर जापान। क्या होंगे तो जापान आपके ऑप्शन नंबर बी में करेक्ट आंसर हो जाएंगे। और आप लोग बताइए कि टाटा जो है, टाटा किस देश का कंपनी है ये बताइएगा, ठीक है। अगला वाला सवाल देखिएगा बाबू, यहाँ पर तेईस नंबर में आपका सवाल आता है, पूछा गया कि विश्व का सबसे बड़ा तृतीय क्रियाकलाप कौन सा होगा। देखिए क्रियाकलाप जो है आपका, इसका क्वेश्चन भी दिए थे आप लोग, अगर होमवर्क दिए थे वो आप लोग किए होंगे तो आप लोग को बताए थे कि इसका जो क्रियाकलाप क्या होता है, इसके कितने प्रकार होते हैं, ये आप लोग को पूछा गया था। आप लोग को बोला गया था कि आप लोग कॉपी में लिख करके जो है मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर जो है आप लोग सेंड करेंगे, ठीक है। राकेश कुमार जी गुड इवनिंग बाबू। तो काफी बच्चे बच्चों ने जो है सेंड किया था, लेकिन काफी बच्चे अभी तक जो है इस प्रश्न को उत्तर जो है बना करके नहीं भेजे थे, ठीक है। लेकिन आज आप लोग को बता देते हैं कि इस होमवर्क को नोट कर लीजिए, आप लोग अपने कॉपी में लिख लीजिए कि, कि क्रियाकलाप क्या होता है, इसके कितने भाग होते हैं, क्रियाकलाप जो है जो भाग होते हैं वो कौन कौन से भाग होते हैं और उसका कहाँ कौन कौन से क्षेत्र में वो होता है, वो आप लोग को बढ़िया से लिख करके मेरे व्हाट्सएप नंबर पे सेंड करना बाबू, seven six six seven six seven one three double zero, ठीक है। सही बच्चे नोट कर लीजिएगा, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया बच्चे, very good, good evening, good evening.
चलिए यहाँ पर जवाब क्या हो जाएगा सर, पीडीएफ कैसे लें सर? पीडीएफ लेने के लिए बाबू इसी नंबर पे आप लोग व्हाट्सअप मैसेज कीजिए। खनन, पर्यटन, गायन या फिर शिक्षण हो जाएगा। तो तृतीय क्रियाकलाप के अंतर्गत में हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो इस प्रश्न का जो उत्तर होगा बाबू राइट आंसर ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएंगे पर्यटन, ऑप्शन नंबर जो है बी वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। क्लियर है सही बच्चे को? चलिए अगला वाला सवाल देखिएगा। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे यहाँ पर आता है चौबीस नंबर में, जिसमें पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पंचम क्रियाकलाप है। देखिए पंचम क्रियाकलाप जो है यहाँ पर देखिए मैं बता देता हूँ आप लोगों को कि जो सेवा वाला भाग है, सेवा जो है यहाँ पर तृतीयक जो है यहाँ से शुरू होता है, तृतीयक, चौथे, चतुर्थक, उसके बाद जो है यहाँ पर पंचम, ये तीनों क्या है सेवा के भाग में आ जाते हैं। और ये जो है थोड़ा कम वाला सेवा होगा, उससे ज्यादा वाला सेवा का भाव इसमें आ जाएगा। और इसमें जो है ज्यादा ही सबसे ज्यादा जो है जहाँ पर सेवा होता है वो आपको यहाँ पर पंचम में देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे आपका खेती, आखेट, ब्रह्मास्त्रोतन या फिर पर्यटन, इसमें जो है पंचम क्रियाकलाप कौन सा हो जाएगा आपका, तो चौबीस का जवाब हो जाएंगे बाबू राइट आंसर आपके यहाँ पर बिल्कुल ब्रह्मस्त्रोतन, ऑप्शन नंबर जो है सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे आपके। ओके चलिए बहुत ही बढ़िया। अगला वाला सवाल देखिएगा बाबू यहाँ पर अगला वाला सवाल आपके स्क्रीन पे आता है पच्चीस नंबर में, जिसमें आपसे पूछा गया पच्चीस नंबर सवाल क्या पूछा गया है कि लोहरदगा जो है वो किस लिए प्रसिद्ध है। लोहरदगा कहाँ पर है ये आप लोग बताइए, कहाँ पर ये लोहरदगा है जी, कौन से राज्य में है ये आप लोग को जल्दी से बताना है, ठीक है। और राज्य राज्य राजधानी जो है आप लोग बढ़िया से याद रखिएगा, ठीक है। कौन सा राज्य का राजधानी क्या है, ठीक है, ये आप लोग को बढ़िया से याद रखना है। मैप के बारे में आप लोग को बढ़िया से पढ़ना है, तो मैप आप लोग को बिल्कुल मैं पढ़ाऊंगा। इसका जो है कौन सा दिशा कैसे देखा जाता है, दिशा देखने के बाद आप लोग मैप में जो है कहाँ राजस्थान है, कहाँ हरियाणा है, कहाँ पंजाब है, कहाँ जम्मू कश्मीर है, इसके बारे में आपको बढ़िया से पढ़ना है, ठीक है। चलिए ओके, तो लोहरदगा जो है वो झारखंड में है। इसमें जो है मैग्नीज, बॉक्साइट या फिर जो है तांबा, लोहा के लिए ये जो प्रसिद्ध है। तो बच्चों पच्चीस का जवाब हो जाएगा राइट आंसर, ये जो है बॉक्साइट के लिए प्रसिद्ध है। और यहाँ पर जो साकिब हैं बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड बच्चे। सरिता भारती भी आंसर दे रहे हैं, विशाल जी बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार बच्चे, बहुत ही शानदार बच्चों। चलिए वेरी गुड, अगले वाले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पर पच्चीस के बाद जो है छब्बीस नंबर सवाल आता है अब आपका यहाँ पर, निम्न में से जो है निम्नलिखित में से महाद्वीपों में किससे जो है विश्व व्यापार का सर्वाधिक प्रवाह होता है। तो यहाँ पर एशिया होगा, उत्तरी अमेरिका हो जाएगा, यूरोप या फिर जो है अफ्रीका हो जाएगा। छब्बीस का जवाब यहाँ पर क्या होंगे आपके, जल्दी से बताइएगा फटाफट से। इस प्रश्न का जवाब क्या होगा बाबू, तो राइट आंसर आपके यहाँ पर हो जाएंगे सही बच्चों का राइट आंसर यूरोप हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपके यहाँ पर सत्ताईस नंबर में आता है कि पनामा नहर जोड़ता है पनामा नगर को। तो बताइए पनामा नहर जो जोड़ता है वो किस नगर को, पनामा नगर को जो है किससे जोड़ता है जी, ये कौन सा देश को जोड़ता है यहाँ पर, तो बताइएगा पोर्ट सईद से जोड़ता है, यहाँ पर जो है कौन से नगर से जोड़ता है ना, कोलोन, हिनो, होनोलुलु, लाल सागर से। तो बच्चों यहाँ पर सत्ताईस का जो जवाब हो जाएंगे करेक्ट आंसर ये क्या हो जाएंगे। चलिए आपका क्या नाम है सर? मेरा नाम संतोष है बाबू। फिर एक ठीक है, सही बच्चे आप लोग जो है आ, मेरे नंबर को भी नोट कर लीजिएगा ताकि आप लोग को हेल्प मिलते रहे, ठीक है। यहाँ पर ये नंबर है मेरा, मेरा नाम संतोष है। आप लोग बढ़िया से सुबह शाम आप लोग क्लास कीजिएगा। सुबह में सात बजे से क्लास स्टार्ट होता है और यहाँ पर जो है दस बजे तक आपको क्लास दिया जाता है, और जो शाम में क्लास होता है चार बजे से ये दस बजे तक क्लास होता है, ठीक है। क्लियर है सही बच्चे को? तो सत्ताईस का जवाब लगा दीजिए जल्दी से। इस प्रश्न का जवाब क्या होगा, तो राइट आंसर आपके यहाँ पर हो जाएंगे कोलोन, ऑप्शन नंबर बी वाले सही उत्तर। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर आ जाता है यहाँ पर अट्ठाईस नंबर में कि बृहद ट्रक मार्ग होकर जाता है। बृहद ट्रक मार्ग जो होकर के जाता है वो किसके किससे जो है गुजर के जाता है यहाँ पर। तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, तो मैं आपको डायरेक्टली जो है आंसर बताऊंगा, इसका जवाब लगाइएगा। सुबह में कौन सा क्लास चलता है सर? गोलू पासवान आपको मैं बताया हूं कि आपको जो है व्हाट्सएप ग्रुप में सारा इंफॉर्मेशन मिलेगा, ठीक है।
चलिए अपना नंबर सर आप लोग को नंबर बता दिए बाबू, seven six six seven six seven one three double zero, ये मेरा नंबर है, ठीक है, नोट कर लेंगे आप लोग। क्लियर है सही बच्चे को? ओके, तो 28 नंबर सवाल का जवाब क्या हो जाएंगे? तो राइट आंसर आपका यहाँ पर उत्तर अटलांटिक महासागर से होकर के जाता है बृहद ट्रक, ट्रक मार्ग, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है बी वाला को आप लोग यहाँ पर राइट आंसर करेंगे। और उसके बाद आप लोग यहाँ पर अगले वाले सवाल को देखेंगे बाबू 29 नंबर में कि किस समुद्री मार्ग पर जिब्राल्टर स्थित है, किस समुद्री मार्ग पर जो है जिब्राल्टर स्थित है, बताइएगा। स्वेज मार्ग, केप मार्ग, पनामा मार्ग या फिर दक्षिणी अटलांटिक मार्ग। तो बच्चों 29 का जवाब क्या लगाइएगा आप लोग यहाँ पर जल्दी से बताइएगा। व्हाट्सएप ग्रुप कहाँ पर है? व्हाट्सएप ग्रुप आप लोग अगर जो है seven six six seven six seven one three double zero आप लोग याद कर लीजिए, ठीक है। इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करते हैं तो उसके बाद आपको लिंक मिलता है टेलीग्राम और व्हाट्सअप ग्रुप का, आप लोग बढ़िया से आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप गर्ल हैं तो आप लोग इस पर नंबर पर कॉल कीजिएगा, उसके बाद गर्ल ग्रुप को, ग्रुप का जो है लिंक मांगिए तब, मांगिएगा तब आप लोग ज्वाइन होइएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है उनतीस का जो जवाब होगा बाबू राइट आंसर ये हो जाएंगे आपके स्वेज मार्ग, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपके यहाँ पर जो है तीस नंबर में कि विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में, वियना में, वाशिंगटन में या फिर जो है जेनेवा में। जवाब लगाइएगा बाबू यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? तो इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएंगे तीस नंबर सवाल में राइट आंसर हो जाएंगे आपके जेनेवा में, ऑप्शन नंबर डी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे यहाँ पर आता है इक्कीस नंबर में, इसमें आप सॉरी इकतीस नंबर में सवाल है कि निम्न व्यापार समूहों में से भारत किसका एक सह सदस्य है? साफ्टा का, आसियान का, ओएसीडी का या फिर जो है ओपेक का। बताइएगा इकतीस का जवाब यहाँ पर क्या लगाइएगा आप लोग, ठीक है। चलिए गुंजा कुमारी जी बहुत बढ़िया बच्चे, सरिता, गोलू, राम बाबू बहुत बढ़िया। चलिए अनुष्का जी बहुत ही शानदार बच्चे, साकिब जी बहुत बढ़िया, अंशु कुमारी जी वेरी गुड। तो यहाँ पर जवाब लगा दीजिएगा। विशाल केसरी बहुत शानदार आंसर आपका, राजकुमार बहुत बढ़िया। चलिए जल्दी जल्दी आंसर कीजिएगा और जितने भी प्यारे बच्चे जो अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए हैं, सही बच्चे जल्दी से जल्दी इस क्लास को लाइक भी करेंगे और शेयर भी करेंगे क्लास को, ठीक है जी। यहाँ पर इकतीस नंबर सवाल का जवाब हो जाएंगे बिल्कुल करेक्ट आंसर, ये देखिए साफ्टा का ऑप्शन नंबर जो है ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। और आप लोग लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और जो बच्चे नए हैं सब्सक्राइब करेंगे बाबू, ठीक है। आप लोग अगला वाला सवाल देखिए बत्तीस में सवाल आता है आपका, इसमें आपसे पूछा गया कि समुद्र तट से दूर स्थल खंड के पतन को क्या कहते हैं? आंतरिक पतन कहते हैं, नेवी पतन, आंतरेपी पतन या फिर जो है तेल पतन। इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा आपका? तो काफी बच्चों का आंसर बहुत ही कमाल का, निखिल कुमार जी बहुत बढ़िया। चलिए बहुत ही शानदार बच्चे, गोलू पासवान, कृष्णा चौधरी जी वेरी गुड बच्चे। तो यहाँ पर जो है बत्तीस का जो जवाब होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर जो है आंतरिक पतन, ठीक है। ऑप्शन नंबर ये वाले हमारे क्या हो जाएंगे, सही उत्तर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए कृष्णा चौधरी जी आप जुड़ गए हैं, बहुत बहुत वेलकम है बाबू आपका। बबली चौहान जी गुड इवनिंग बाबू, गुड इवनिंग, बहुत ही शानदार। अगले वाले सवाल को देखिए और जल्दी से आंसर बताइएगा। सवाल आपका यहाँ पर जो है तैंतीस में आता है कि कौन कौन व्यापार संघ समाहित करता है? कौन कौन व्यापार संघ जो है समाहित करता है? यूरोपीय, पूर्वी यूरोपीय देशों को, उत्तरी अमेरिकी देशों को, पश्चिमी यूरोपीय देशों को, कॉमनवेल्थ के देशों को। तो बताइए तैंतीस का जवाब आप लोग क्या लगाइएगा यहाँ पर, तैंतीस नंबर सवाल का जवाब। सर हिस्ट्री का क्लास कब चलेगा सर जी? राम बाबू हिस्ट्री का क्लास सुबह में चलेगा अभी, ठीक है। अभी जो है अभी आप लोग का और भी क्लास चलेगा, दो क्लास और चलने हैं जिसमें पॉलिटिकल साइंस आप लोग पढ़ेंगे और एक जो आपका होम साइंस का क्लास चलेगा, तो दो क्लास हो जाते हैं। उसके बाद आप लोग का जो है रात हो जाएगा ज्यादा ही, तो इसके वजह से आप लोग को सुबह में फिर मॉर्निंग में क्लास होगा, इसका नोटिफिकेशन आपको ग्रुप में दे दिया जाएगा, ठीक है।
खाना हो गया गुरुजी? नहीं बाबू, जब तक पढ़ाएंगे नहीं, पूरा कंप्लीट नहीं करेंगे तब तक खाना नहीं खाएंगे अभी, ठीक है। चलिए राहुल जी, हेलो बाबू, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो यहाँ पर जवाब लगाइए, तैंतीस का जवाब क्या होगा आपका? तो राइट आंसर आपके यहाँ पर जो है पूर्वी यूरोपीय देशों को हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे आपके। अगला सवाल यहाँ पर आ जाते हैं, सही बच्चे को ध्यान देना है। चौंतीस नंबर में सवाल आ जाता है बाबू यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस प्रकार की बस्तियां सड़क, नदी या नहर के किनारे होती है? रेखीय, वृत्ताकार, वर्गाकार या फिर जो है चौक पट्टी। बताइएगा चौंतीस का जवाब यहाँ पर क्या होंगे आपके, ठीक है। तो इस प्रश्न का जवाब लगा दीजिएगा जल्दी से। राकेश कुमार गुड इवनिंग बाबू। चलिए क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक बार शेयर कीजिए क्लास को, जो है दमदार तरीके से एक बार शेयर कीजिएगा, जम करके एक बार शेयर कर दीजिएगा आप लोग, ठीक है, ताकि सही बच्चों तक ये क्लास पहुंच पाए। और जो बच्चे लाइक नहीं किए हैं, दम लाइक जो है फटाफट से लगा दीजिएगा, फटाफट से लाइक का बटन दबा दीजिए आप लोग, है ना। तो चौंतीस का जो जवाब हो जाएगा बाबू करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर रेखीय, ऑप्शन नंबर ए वाले। देखिए सड़क किस प्रकार की बस्तियां, सड़क, नदी या नहर। देखिए सड़क होगा सीधा, नदी भी होगा सीधा, और यहाँ पर जो है नहर भी होगा सीधा, तो यहाँ पर सीधा सीधा हो जाएगा, तो हम लोग रेखीय ही कहेंगे ना। तो ऑप्शन नंबर ये वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है सही बच्चे को। अगला सवाल, अगले वाले सवाल को देखेंगे आप लोग यहाँ पर पैंतीस नंबर में, इसको देखते हैं। सवाल कर रहा है कि येसेन कहाँ पर है? येसेन जो है वो कहाँ पर है बाबू बताइएगा, जापान में, रूस में, जर्मनी या फिर भारत में। पैंतीस का जवाब क्या लगाइएगा आप लोग, पैंतीस नंबर सवाल का जवाब क्या लगाएंगे जल्दी से बताइए। बहुत बढ़िया बच्चे, वेरी गुड। राहुल श्रीवास्तव जी बहुत बढ़िया आंसर आपका, वेरी गुड बच्चे। तो यहाँ पर जो है पैंतीस का जो जवाब होगा करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे यहाँ पर जर्मनी में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल आपका यहाँ पर जो है छत्तीस नंबर में आता है, जिसमें पूछा गया आपसे, क्या पूछा गया आपसे यहाँ पर कि पर्वत, पर्वतों एवं ऊंचे पठारों पर किस प्रकार व्यवसायी की प्रधानता रहती है, ठीक है, व्यवसाय की प्रधानता रहती है, वृत्ताकार, औद्योगिकीकरण, व्यापार या फिर पदानुक्रम। तो बच्चों छत्तीस का जवाब लगा दीजिए जल्दी से, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, ठीक है। चलिए बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया बच्चे। तो यहाँ पर जो है छत्तीस का जो जवाब होगा क्लियर आंसर वो हो जाएंगे व्यापार, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे यहाँ पर सैंतीस में आ जाता है, जिसमें पूछा गया है कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार की जो जनसंख्या थी वो कितना था। बताइएगा कि दो हज़ार ग्यारह के बारे में अगर बात किया जाए तो इस टाइम जो जनगणना हुआ था उसके अनुसार अनुसार से बिहार का जो जनसंख्या था वो कितना था बाबू, दस पॉइंट चार एक करोड़, ग्यारह पॉइंट चार एक करोड़ या फिर नौ पॉइंट छह एक करोड़ या फिर आठ पॉइंट पाँच एक करोड़। बताइएगा सैंतीस का जवाब आपके यहाँ पर क्या हो जाएंगे। तो बच्चों यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएंगे सैंतीस नंबर सवाल में, इस प्रश्न का उत्तर है आपका यहाँ पर दस पॉइंट चार एक करोड़, ऑप्शन नंबर ए वाले सही उत्तर हो जाएंगे। अगला सवाल आपके यहाँ पर जो है अड़तीस नंबर में आता है, जिसमें आपसे पूछा गया है कि भारत की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत उत्तरी मैदान में बसता है। यहाँ पर जो है चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, ठीक है, एक दो बट्टा तीन प्रतिशत आपका होगा, एक बट्टा चार प्रतिशत या फिर एक बट्टा तीन प्रतिशत या फिर एक बट्टा दो प्रतिशत। तो बच्चों जवाब लगाइए, प्रतिशत में आप लोग आंसर करेंगे। और यहाँ पर जो जवाब हो जाएगा अड़तीस नंबर सवाल का जवाब ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे राइट आंसर एक बट्टा तीन प्रतिशत, एक तिहाई जो है आपके यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी वाले। क्लियर है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ जाता है बाबू उनचालीस नंबर में, जिसमें आपसे पूछा गया है कि बिहार के लोग किस भाषा परिवार समूह से संबंधित है। बताइएगा कि बिहार के जो लोग हैं, ठीक है, यानी हम लोग जो हैं वो किस भाषा परिवार समूह से आते हैं, आप लोग बताएंगे जल्दी से।
आस्ट्रिक, द्रविडियन, यूरोपियन या फिर जो है चीनी। उनचालीस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, इस सवाल का जवाब क्या होगा आप सही बच्चे जल्दी से बताएंगे प्यारे बच्चों, ठीक है। इस सवाल का जवाब क्या होंगे जल्दी से आंसर बताइए। और जितने भी प्यारे बच्चे इस क्लास में जुड़े हुए हैं आप सही बच्चे इस क्लास को जल्दी से दस लाख पूरा करवाएंगे, ठीक है। दस लाख आप सही बच्चे जल्दी से कर दीजिए, तीन लाख और चाहिए, जल्दी से आप लोग दस लाख पूरा कीजिए बाबू, ठीक है। फटाफट से दस लाख पूरा कीजिए, उसके बाद जो है आप लोग को अगला टारगेट दिया जाएगा। तो आप लोग जल्दी से उनचालीस नंबर सवाल का भी जवाब लगाएंगे और लाइक का भी बटन दबाएंगे फटाफट से, ठीक है जी। चलिए एक बार शेयर भी करेंगे बाबू, सही बच्चों तक एक बार शेयर कर दीजिए, क्लास को शेयर कर दीजिएगा, व्हाट्सएप पर स्टेटस लगा दीजिएगा क्लास का, ठीक है। एंड यहाँ पर देखिए उनचालीस नंबर सवाल जो है आपके स्क्रीन पे, इस सवाल का जवाब हो जाएगा right answer Austric, option number A वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपके यहाँ पर आ जाते हैं चालीस नंबर में, जिसमें आपसे पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा एक समूह भारत में विशालतम भाषाई समूह है? चीनी, तिब्बती, भारतीय, आर्य, आस्ट्रिक या फिर जो है द्रविड़। यहाँ पर जो है चालीस का जवाब क्या होगा बाबू? चालीस नंबर सवाल का जवाब क्या होंगे, इस प्रश्न का उत्तर बता दीजिए। तो चालीस का जवाब राइट आंसर हो जाएंगे आपके भारत भारतीय आर्य, ऑप्शन नंबर बी वाले करेक्ट आंसर, ठीक है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ जाते हैं, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा इकतालीस में, जिसमें आपसे पूछा गया है कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार के प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व है। तो यहाँ पर जो है कितना घनत्व है जी यहाँ पर, तो आप लोग को यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है, एक हजार छह, ग्यारह सौ छह, ग्यारह सौ छत्तीस, ग्यारह सौ छियासठ। इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा आपका? तो राइट आंसर सही बच्चे बताइएगा, ठीक है। इस सवाल का जो जवाब हो जाएंगे आपके सही उत्तर वो क्या होंगे आप लोगों को जल्दी से बता देना है, फटाफट से करेक्ट आंसर बताना है जी। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका बाबू करेक्ट आंसर यहाँ पर ग्यारह सौ छह, ग्यारह सौ छह आपके करेक्ट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी वाले। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे यहाँ पर बयालीस नंबर में आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत में पुरुष प्रवास का मुख्य कारण है? पुरुष प्रवास का जो मुख्य कारण है वो क्या है यहाँ पर? तो विवाह है, शिक्षा है, काम और रोजगार है या फिर व्यवसाय है। देखिए कभी भी जो है पुरुष क्या करते हैं, काम करने के लिए बाहर चले जाते हैं, काम करने के लिए रोजगार के लिए चले जाते हैं बाहर, तो ये प्रवास हो जाता है। और मेन यहाँ फैक्टर रहता है काम और रोजगार, ठीक है। मेन फैक्टर क्या रहता है, काम और रोजगार, तभी जो है यहाँ पर पुरुष प्रवास होता है, मुख्य कारण होता है, ठीक है। अगर यहाँ पर स्त्री का बात कर देता तो स्त्री में हम लोग क्या लगाते हैं यहाँ पर, तो विवाह, ठीक है। विवाह एक मुख्य कारण होता है स्त्री प्रवास का, एक जगह से दूसरे जगह तक जो है विवाह होकर के स्त्री जो है एक जगह से दूसरे जगह पे चली जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे उस कंडीशन में, ठीक है। स्त्री प्रवास का मुख्य कारण अगर बात करेगा तो यहाँ पर विवाह होगा, ठीक है। अगला सवाल, नेक्स्ट वाला सवाल जो है तैंतालीस में आ जाता है, जिसमें आपसे पूछा गया कि भारत में कौन से पड़ोसी देश की सबसे अधिक प्रवासी आए हैं, ठीक है। भारत में आ, कौन से पड़ोसी देश के सबसे अधिक प्रवासी आए हुए हैं? पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश या फिर अफगानिस्तान। तैंतालीस का जवाब क्या होगा बाबू? तो राइट आंसर आपके यहाँ पर बांग्लादेश हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी वाले, ठीक है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे यहाँ पर चौवालीस में पूछ रहा है आपसे कि मानव विकास सूचकांक में भारत के निम्नलिखित राज्यों में किस एक की कोटि उच्चतम है? केरल, तमिलनाडु, पंजाब या फिर जो है हरियाणा। चौवालीस का जवाब लगा देंगे जल्दी से, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, ठीक है। सही बच्चे जल्दी से आंसर बताइएगा कि इस सवाल का जो जवाब हो जाएंगे बाबू करेक्ट आंसर ये क्या होंगे आपके, सही बच्चे को जल्दी से बता देना है, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया प्यारे बच्चे। तो यहाँ पर जो है चौवालीस का जो जवाब होगा करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर केरल, ऑप्शन नंबर ए वाले सही उत्तर। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे यहाँ पर जो है पैंतालीस में आता है, जिसमें आपसे पूछा गया है कि किस पर्वत पर ऊटी पर्यटक केंद्र अवस्थित है, ठीक है। किस पर्वत पर जो है ऊटी पर्यटक केंद्र जो है अवस्थित है, इसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है, जल्दी से बताइएगा। अरावली, नीलगिरी, सतपुड़ा या फिर विंध्य। पैंतालीस का जवाब क्या होगा? तो इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएंगे प्यारे बच्चे, राइट आंसर ये हो जाएंगे आपके नीलगिरी। नीलगिरी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। नीलगिरी क्या है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला। उसके बाद अगला वाला सवाल देखेंगे आप लोग यहाँ पर छियालीस नंबर में कि निम्नलिखित में कौन सांस्कृतिक नगर है यहाँ पर, जेरूसलम, मैनचेस्टर, ओसाका या फिर जो है फ्रैंकफर्ट। यहाँ पर जो है छियालीस का जवाब क्या होगा आप लोग जल्दी से बताएंगे। इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएंगे बच्चों, सही बच्चे को जल्दी से आंसर कर देना है। चलिए जय जय कुमार जी का सवाल है यहाँ पर कि ट्वेल्थ में कौन सा मॉडल पेपर ला, बाबू पूरा तो लिखिए, पूरा लिखिए तभी तो आंसर कर पाएंगे ना हम, ठीक है। तो आप लोग को सवाल पूछना होगा तो इस नंबर को नोट कर लीजिएगा, इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज भी कर सकते हैं या फिर कॉल करके बात भी कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। छियालीस का जवाब क्या होंगे? तो राइट आंसर आपके यहाँ पर जेरूसलम हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए वाले, ठीक है, सांस्कृतिक नगर। अगला सवाल आपके यहाँ पर जो है सैंतालीस में आ जाता है, सिंचित क्षेत्रों में मृदा निम्नीकरण का प्रमुख कारण क्या होगा? तो अवनालिका अपरदन हो जाएगा, मृदा लवणता, वायु अपरदन या फिर सिल्ट का जवाब। जवाब लगाइएगा, इस प्रश्न का जवाब आपके यहाँ पर क्या हो जाएंगे। तो जितने भी प्यारे बच्चे इस क्लास में जुड़े हुए हैं, जो अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए हैं, तो आप सभी बच्चे से नम्र निवेदन है, आपसे गुजारिश किया जा रहा है कि आप लोग सही बच्चे जल्दी से जल्दी इस क्लास को लाइक करें। बीस लाइक आप सही बच्चे मिलकर के पूरा करें, फटाफट से पूरा करना है, ये टारगेट है बाबू। आप सही बच्चे जल्दी से जो है इस टारगेट को पूरा कीजिएगा, फटाफट से आप लोग जो है लाइक करेंगे। सैंतालीस का जवाब क्या होगा? तो इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएंगे बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे क्या बाबू? तो राइट आंसर आपके मृदा लवणता हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी वाले। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आता है यहाँ पर अड़तालीस नंबर में कि बांस डिप सिंचाई प्रणाली प्रसिद्ध कहाँ पर है? बिहार में, पंजाब में, मेघालय में या फिर जो है केरल में, ठीक है। तो बांस ड्रिप जो प्रणाली है वो कहाँ पर जो है प्रसिद्ध है? तो बच्चों यहाँ पर मेघालय में जो है प्रसिद्ध है, ऑप्शन नंबर सी वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल आपके यहाँ पर आ जाते हैं उनचास नंबर में कि किस फसल को उजला सोना कहा जाता है? कौन से फसल को जो है उजला सोना कहा जाता है? जूट, कपास, गेहूं या फिर जो है गन्ना। उनचास का जवाब लगा दीजिएगा बच्चों यहाँ पर। इस प्रश्न का उत्तर क्या होंगे आपके? तो यहाँ पर जो है उनचास का जो जवाब होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे आपके कपास, ऑप्शन नंबर बी वाले सही उत्तर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल आपके यहाँ पर आते हैं पचास नंबर में, जिसमें आपसे पूछा गया कि झूमिंग कृषि की जाती है, जो झूमिंग कृषि होती है वो किसमें की जाती है? चलिए बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार बच्चे, झूमिंग कृषि की जाती है यहाँ पर, तो उत्तर प्रदेश में, पंजाब में, बिहार में या फिर जो है असम में। आप लोग जल्दी से आंसर करेंगे, पचास नंबर सवाल का जवाब लगा, लगाइएगा। चलिए एक बच्चे का सवाल है यहाँ पर, ठीक है, ओके, एक बच्चे का सवाल है यहाँ पर कि सर ट्रांसलेशन के लिए जो है कौन सा बुक का उपयोग करें? तो ऑक्सफोर्ड आप लोग जान रहे होंगे, ऑक्सफोर्ड आप लोग को अगर ग्रामर पढ़ना होगा या फिर जो है यहाँ पर ऑक्सफोर्ड एक बुक आता है जिसमें ट्रांसलेशन करने का जो है पूरा सोल्यूशन बताया हुआ है, तो आप लोग यहाँ पर उसको यूज कर सकते हैं। चलिए ओके ना, चलिए बाबू यहाँ पर जवाब लगाइए, पचास नंबर सवाल का जवाब क्या होगा? तो राइट आंसर आपके यहाँ पर असम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी वाला। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ जाता है इक्यावन नंबर में, जिसमें आपसे पूछा गया है बच्चे कि भारत में चावल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, इसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर जवाब लगा दीजिएगा, बिहार हो जाएगा करेक्ट आंसर, या फिर जो उड़ीसा हो जाएगा, पश्चिम बंगाल या फिर आंध्र प्रदेश। इक्यावन का जवाब क्या होंगे? आप सही बच्चे को जल्दी से आंसर कर देना है, ठीक है। फटाफट से आंसर बताइएगा बाबू, यहाँ पर इक्यावन का जवाब क्या होगा? तो राइट आंसर आपके यहाँ पर पश्चिम बंगाल हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल जो है आप लोग का यहाँ पर आता है बावन नंबर में कि निम्नलिखित में सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन है? रावी, गोदावरी, ब्रह्मपुत्र या फिर जो है यमुना। बावन का जवाब यहाँ पर क्या होंगे आपके, ठीक है। बावन नंबर सवाल का जवाब क्या होगा? कौन सा क्वेश्चन बैंक लें, ठीक है, संजीव संजीवन कुमार जी, कौन सा क्वेश्चन बैंक लें, कौन सा मॉडल पेपर लें, कौन सा जो है बुक पढ़ें, ठीक है, इसके बारे में आप लोग का एक वीडियो बना करके दे दिए है बाबू, उसको देख सकते हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग को पूरा इसके बारे में ही एक बार जो है क्लास ले लिया जाए तो आप लोग का कल सुबह जो है दस बजे आप लोग को क्लास ये वाला मिल जाएगा, जिसमें आप लोग को बता देंगे कि कौन सा बुक जो है आपको पढ़ना होगा, कौन कौन सब्जेक्ट का जो है आप लोग को बुक कहाँ से लेना है और कैसे आप लोग जो है सारे बुक को पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये सारा चीज मैं आप लोग को बता दूंगा, क्लियर है। तो सही बच्चे बढ़िया से जो है दस बजे वाला लाइव क्लास देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है बावन नंबर सवाल का जो जवाब होंगे करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे यमुना, ऑप्शन नंबर डी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल है आपका जो है यहाँ पर तिरपन में आता है कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन है, ठीक है, गंगा, महानदी, नर्मदा या फिर जो है ब्रह्मपुत्र। इस प्रश्न का उत्तर बताइएगा बाबू। चलिए जल्दी जल्दी आप लोग आंसर बताएंगे, इस प्रश्न का जवाब क्या होगा आपका करेक्ट आंसर। आपका यहाँ पर तिरपन का जवाब क्या हो जाएंगे, तो राइट आंसर हो जाएंगे बाबू गंगा, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। गंगा सबसे जो है लंबा नदी है भारत में, तो ऑप्शन नंबर जो है आपका ए वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बताइए वर्ल्ड में, विश्व में जो है यहाँ पर विश्व में सबसे लंबा नदी कौन है? नील नदी, ठीक है। तो इसको बढ़िया से याद रखिएगा, क्लियर है सही बच्चे को। अगले वाले सवाल को देखिएगा आप लोग यहाँ पर सवाल आपका चौवन नंबर में आता है, जिसमें आपसे पूछा गया कि निम्नलिखित राज्यों में किसमें जो है हीराकुंड परियोजना अवस्थित है, तो इसका जवाब क्या लगाइएगा? ओडिशा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश या फिर महाराष्ट्र। चौवन का जवाब क्या लगाइएगा बाबू? चौवन नंबर सवाल का जवाब क्या होगा आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर सही बच्चे बताएंगे। यहाँ पर चौवन का जो जवाब हो जाएंगे बिल्कुल सही उत्तर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे, ध्यान दीजिएगा, आपका जवाब हो जाएगा ओडिशा, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल आपके यहाँ पर आ जाते हैं, सही बच्चे ध्यान दीजिएगा। पचपन नंबर में सवाल है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत का पहला परमाणु स्टेशन जो है परमाणु ऊर्जा स्टेशन स्थापित किया गया था, तो बोकारो में, तारापुर में, चेन्नई या फिर नरोरा में। आप लोग जल्दी से बताएंगे, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइएगा यहाँ पर पचपन का जवाब क्या हो जाएगा बाबू? बोकारो, तारापुर, चेन्नई या फिर नरोरा। तो यहाँ पर पचपन का जो जवाब हो जाएंगे करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे आपके तारापुर, ऑप्शन नंबर बी वाले सही उत्तर हो जाएंगे। तो आप लोग को यहाँ पर जो क्वेश्चन बताया गया है मेरे द्वारा, आप लोग बढ़िया से ध्यान से सुनिएगा। अगला सवाल आपके यहाँ पर छप्पन में आ जाता है कि निम्नलिखित में से कौन जो है राज्य गोंडवाना कोयला के लिए प्रसिद्ध है? जम्मू कश्मीर, त्रिपुरा, तमिलनाडु या फिर जो है झारखंड। छप्पन का जो जवाब होगा बाबू बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे आपके झारखंड, ऑप्शन नंबर डी वाले सही उत्तर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल आपके स्क्रीन पर यहाँ पर संतावन में आता है, जिसमें पूछा गया कि उदयपुर किस राज्य में है बताइएगा, राजस्थान, गुजरात, पंजाब या फिर हरियाणा में। संतावन का जो जवाब हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर राजस्थान, ऑप्शन नंबर ए वाले। अगला सवाल आपके यहाँ पर आते हैं अंठावन नंबर में बाबू, ठीक है। अंठावन नंबर सवाल है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में प्रमुख तेल क्षेत्र स्थित है? असम, बिहार, राजस्थान या फिर जो है तमिलनाडु। अंठावन का जवाब यहाँ पर क्या होगा? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएंगे प्यारे बच्चे असम, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल यहाँ पर जो है उनसठ नंबर में आता है, जिसमें पूछा गया कि खेतड़ी में क्या है बाबू? खेतड़ी में क्या है यहाँ पर? तांबा की खाने, कोयला की खाने, बॉक्साइट की खाने या फिर लो अयस्क की खाने। उनसठ नंबर सवाल का जवाब आपका यहाँ पर क्या होगा, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो जवाब हो जाएंगे बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे आपके तांबा की खाने, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल आपके यहाँ पर जो है साठ नंबर में आता है, जिसमें आपसे पूछा गया, क्या पूछा गया आपसे यहाँ पर कि निम्न में से किस राज्य में कोयले का सबसे बड़ा, सबसे अधिक भंडार है यहाँ पर? तो पश्चिम बंगाल में, झारखंड में, ठीक है, या फिर जो यहाँ पर उड़ीसा या फिर मध्य प्रदेश में। तो बच्चों यहाँ पर साठ का जो जवाब हो जाएगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर ये क्या हो जाएगा आपके, ठीक है। तो सही बच्चे को जवाब लगाना है यहाँ पर, और इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा झारखंड, ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए श्रवण कुमार जी वेलकम है बाबू, गोल्डी सिंह, राहुल श्रीवास्तव जी बहुत बढ़िया, राजकुमार, अंशु, राम बाबू, चलिए बहुत ही बढ़िया बच्चों। तो अगले वाले सवाल की ओर आप लोग ध्यान दीजिएगा। सवाल आपके यहाँ पर जो आ जाता है इकसठ नंबर में पूछा गया कि केंदुझर मैग्नीज क्षेत्र जो है स्थित कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में, झारखंड में, उड़ीसा या फिर जो है छत्तीसगढ़ में। इकसठ का जवाब लगाइएगा। इस प्रश्न का क्या उत्तर होगा, तो राइट आंसर उड़ीसा में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे बासठ नंबर में आ रहा है, जिसमें आपसे पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन चीनी यात्री चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है, महाराष्ट्र, पंजाब, उत्तर प्रदेश या फिर जो है यहाँ पर तमिलनाडु। बासठ का जवाब क्या होगा आपका, ठीक है, बासठ नंबर सवाल का जवाब क्या हो जाएंगे जल्दी से बताइए। इस प्रश्न का जवाब जल्दी से लगाएंगे बाबू। इस सवाल का जो जवाब हो जाएगा बासठ नंबर सवाल का जवाब ये हो जाएंगे आपके करेक्ट आंसर, और उत्तर प्रदेश यूपी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला वाला सवाल यहाँ पर तिरसठ में आता है, जिसमें पूछा गया है कि हुगली औद्योगिक प्रदेश का केंद्र जो है वो कहाँ पर है, कोलकाता हावड़ा, कोलकाता सिरसा, सॉरी रिस्ता रिसरा या फिर जो यहाँ पर कोलकाता मेदिनीपुर, कोलकाता कोनकार कोन नगर, ठीक है। तो तिरसठ नंबर सवाल का जो जवाब हो जाएंगे बच्चे बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर Kolkata Howrah, option number A वाले सही उत्तर हो जाएंगे। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे यहाँ पर चौसठ नंबर में आता है कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि जो है वो क्या है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का बात किया जा रहा है, ठीक है। तो इस प्रश्न का उत्तर बताइएगा, दो हज़ार पाँच से दस, दो हज़ार छह से ग्यारह, दो हज़ार सात से बारह या फिर दो हज़ार नौ से तेरह। इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा, जल्दी जल्दी आप लोग आंसर करेंगे। और जो बच्चे अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए तो आप सही बच्चे से नम्र निवेदन है, आपसे आग्रह किया जा रहा है कि आप लोग सही बच्चे जल्दी से जल्दी इस क्लास को लाइक करें बाबू। सही बच्चे लाइक कीजिए, अपने प्यारे मित्रों के साथ शेयर कीजिए क्लास को। जो बच्चे नए हैं इस क्लास में सही बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। आपका सुबह शाम डेली लाइव क्लास होता है, सुबह जो है सात बजे से दस बजे तक क्लास चलता है, शाम में चार बजे से दस बजे तक आपका क्लास चलता है, ठीक है। तो सही बच्चे बढ़िया से क्लास करेंगे और आप लोग बढ़िया से जो है सही बच्चे क्या करेंगे, चौंसठ का जवाब लगाएंगे और यहाँ पर जवाब हो जाएगा वर्ष दो हज़ार छह से ग्यारह, ये जो है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का जो अवधि था, समय था, आप लोग को यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा होगा, ठीक है। सॉरी बच्चे, आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा, आपका राइट आंसर हो जाएंगे बिल्कुल दो हज़ार सात से बारह, ठीक है। सात से बारह आप लोग यहाँ पर बढ़िया से याद रखिएगा। क्या होगा सही उत्तर, तो सात से बारह आपके यहाँ पर सही उत्तर हो जाएंगे, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। बिल्कुल यहाँ पर थोड़ा सा उल्टा हो गया, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। पैंसठ नंबर सवाल है कि जलजन्य रोग है, बताइएगा कि जलजन्य रोग यहाँ पर क्या होगा, श्वसन संक्रमण, नेत्र श्लेष्मन शोध, अतिसार या फिर श्वास नली शोध। इस प्रश्न का जवाब क्या होगा, पैंसठ का जवाब लगा देंगे जल्दी से, इस प्रश्न का जवाब बताइएगा। चलिए जल्दी से बताइएगा बाबू यहाँ पर इस सवाल का जवाब क्या होंगे। पैंसठ का जो जवाब होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे, अतिसार, ऑप्शन नंबर सी वाले आपके यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल आपके स्क्रीन पे आ जाता है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थलबद्ध पतन है, विशाखापट्टनम, एनोर, मुंबई या फिर हल्दिया। छियासठ का जवाब लगाइए बाबू, इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा, तो राइट आंसर आपके यहाँ पर हो जाएंगे विशाखापट्टनम, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आशुतोष कुमार जी, आपको पीडीएफ चाहिए तो आप लोग नंबर पे व्हाट्सअप कीजिए बाबू, व्हाट्सअप कीजिए, ठीक है।
व्हाट्सअप कीजिए, आप लोग को बता दिया जाएगा पीडीएफ आप लोग को कैसे मिल पाएगा, ठीक है। तो अगले वाले सवाल को देखेंगे। सवाल आपका यहाँ पर जो है सड़सठ नंबर में आता है कि मध्य पूर्व रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है। मध्य पूर्व रेलवे का जो मुख्यालय है वो कोलकाता में है, इलाहाबाद, गुवाहाटी या फिर जो है हाजीपुर में। सिक्सटी सेवन का जवाब लगा दीजिएगा, ठीक है। सिक्सटी सेवन नंबर सवाल का जवाब क्या हो जाएंगे जल्दी से बताइए फटाफट से आंसर। चलिए वेरी गुड बच्चों, सिक्सटी सेवन नंबर सवाल का जवाब हो जाएगा आपके यहाँ पर हाजीपुर, ऑप्शन नंबर जो है डी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल आपके यहाँ पर जो है अड़सठ में आ जाता है, जिसमें आपसे पूछा गया कि निम्नलिखित में कौन सा भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। तो यहाँ पर एन एच एट है, एन एच सिक्स है, N H four forty four है या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो बच्चों राइट आंसर क्या लगाइएगा जल्दी से बताइए, राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा। तो अड़सठ का जो जवाब हो जाएंगे बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे आपके यहाँ पर, इनमें से, इनमें से क्या हो जाएंगे सही उत्तर, बिल्कुल सही एन एच फोर्टी फोर आपके यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे, N H forty four. N H का मतलब क्या होता है, नेशनल हाईवे, ठीक है, नेशनल आपके जो है यहाँ पर हाईवे हो जाएंगे, ठीक है, H I G H highway, okay. तो फोर्टी फोर वाला जो है नेशनल हाईवे आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जो कि भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। आप लोग का option number B correct answer हो जाएंगे बाबू, ठीक है। अगले वाले सवाल को देखिए आप लोग, यहाँ पर जो है सवाल उनहत्तर में आता है, ठीक है। उनहत्तर में सवाल आपसे पूछा गया है, सही बच्चे ध्यान से देखिएगा, उसके बाद आंसर बताइएगा। उनहत्तर में सवाल पूछा गया कि पारद्वीपीय बंदरगाह किस राज्य में है, इनमें से चलिए जल्दी से बताइएगा। यहाँ पर पारद्वीपीय बंदरगाह किस राज्य में है, तमिलनाडु में, उड़ीसा, केरल या फिर गुजरात में। इस प्रश्न का जवाब क्या होगा, तो काफी बच्चों का आंसर आ चुका है। उनहत्तर का जवाब हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट आंसर, ये देखिएगा उड़ीसा, ऑप्शन नंबर जो है बी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला वाला सवाल सत्तर नंबर में आ रहा है कि किस प्रदूषण द्वारा सर्वाधिक बीमारियां होती है, ठीक है, सर्वाधिक बीमारियां जो होती है वो कौन से इस प्रदूषण के द्वारा होता है, ये आपको यहाँ पर बताना है बढ़िया से। तो ध्वनि, जल, मृदा या फिर जो है वायु। सत्तर का जवाब क्या होंगे बाबू, सत्तर नंबर सवाल का जवाब क्या होगा। रामजीवन कुमार जी वेलकम है बाबू। चलिए जल्दी जल्दी आप लोग आंसर लगाइए और पांच लाइक और करना है सही बच्चे को, तो जल्दी से जल्दी पांच लाइक और कर दीजिएगा बाबू फटाफट से, सही बच्चे पांच लाइक करेंगे और, ठीक है। चलिए बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड बच्चे, बहुत ही शानदार। तो यहाँ पर जो है सत्तर का जो जवाब होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे जल, ठीक है, यानी जो है पानी आपका राइट आंसर हो जाएगा।